Hello friends, welcome to the channel. Hope you all are fine. तो कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका स्वागत है फिर से हमारे चैनल में। आज आप सभी बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट एमसीक्यू का सेशन लेके आया हूं। आज का जो सेशन रहने वाला है वो हमारा रहेगा जनरल अवेयरनेस का, general awareness for Jammu Kashmir, ठीक है, जिसमें मैं जम्मू कश्मीर के जितने भी टॉपिक्स हैं उन सभी को कवर करूंगा। इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड कर रखी हुई है, तो जिन बच्चों ने वो वीडियो नहीं देखी है वो वीडियो आप सभी बच्चे देख लो। तो आज की वीडियो जो है उसको फर्दर आगे हम कंटिन्यू करेंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सेशन है और जिस भी बच्चे को अ, हमारी इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए वो हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकता है, जिसका लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और जो भी बच्चे पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। कोई भी क्वेरी रहेगी तो हम उसको सॉर्ट आउट कर देंगे, ठीक है। आज का सेशन स्टार्ट करते हैं without any further delay. Question कह रहा है which lake of Kashmir is connected to Jhelum by a canal near Sumbal, ठीक है। कौन सी लेक है जो कश्मीर, अ, कश्मीर की कौन सी लेक है जो झेलम के साथ कनेक्ट करती है, कहां से, वाया कैनाल नियर सुंबल। तो कौन सी लेक है, गडसर, वुलर, मानसबल या डल लेक। तो बताओ क्वेश्चन नंबर 21 का राइट आंसर क्या है। Option number A B C D में से राइट आंसर क्या है क्वेश्चन नंबर 21 का। यस, राइट आंसर है that is option number third, Manasbal lake. तो आपको पता ही है, पहले तो पता होना चाहिए कि मानसबल लेक जो है वो हमारे कहाँ पे प्रेजेंट है। मानसबल लेक जो है वो हमारे कहाँ पे प्रेजेंट है, that is present in the Ganderbal district, Ganderbal district. उसके बाद दूसरा आ गया गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में प्रेजेंट है, सबसे डीपेस्ट लेक है हमारे जम्मू कश्मीर की, डीपेस्ट लेक है। उसके बाद यहाँ पे लोटस प्रेजेंट है, ठीक है, ये पता होना चाहिए आपको, जो हमारे, आ, हमारे गांदरबल में प्रेजेंट है। और गांदरबल में एक और इंपॉर्टेंट लेक प्रेजेंट है जिसको बोलते हैं आंचर लेक, ये भी हमारे कहाँ पे प्रेजेंट है, हमारे गांदरबल में प्रेजेंट है। ओके, यस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है which lake of Kashmir, yes, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर देखते हैं, ऑप्शन देख लेते हैं पहले। ए कह रहा है हमारा गंगाबल लेक, शेषनाग लेक, वुलर लेक या डल लेक। तो कौन सी लेक है जो कि हमारे अमरनाथ यात्रा की जब जा रहे होते हैं रास्ते में आती है, वो आप सभी को पता है, that is Sheshnag lake, Sheshnag lake. Okay, option number B जो है वो राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, the lake of Kashmir also known as lake of demon, ठीक है, कौन सी लेक है हमारे जम्मू कश्मीर की या कश्मीर की कौन सी लेक है जिसको लेक ऑफ डेमन के नाम से भी जाना जाता है। तो ऑप्शन देख लो, ऑप्शन कह रहा है गलसर लेक, गंगाबल लेक, गडसर लेक या गंगाधर लेक। तो बताओ क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड का राइट आंसर क्या है। Option number A B C D में से जिसको लेक ऑफ डेमन के नाम से जाना जाता है, लेक ऑफ डेमन के नाम से जाना जाता है, कौन सी इनमें से लेक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है that is option number third, Gadsar lake, ठीक है, that is Gadsar Lake. Okay, next question देखते हैं, ट्वेंटी फोर्थ कह रहा है which lake of Kashmir supply water to the fountain of famous Mughal garden of Kashmir. जो हमारा uh, कश्मीर का सबसे फेमस मुगल गार्डन है, दैट इज मुगल गार्डन है, जो हमारे फेमस मुगल गार्डन है हमारे कश्मीर का, वो वहाँ के जो फाउंटेन्स लगे हुए हैं उनको वाटर कौन सी लेक से प्रोवाइड कराया जाता है? तो मानसर लेक से, मानसबल लेक से, हरवन लेक से या डल लेक थे। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का राइट आंसर क्या है कि कहाँ से जो है उस जो फाउंटेन लगे हैं हमारे मुगल गार्डन में, तो उनको वाटर जो है वो कहाँ से प्रोवाइड कराया जाता है? तो option number A B C D में से राइट आंसर है। बताओ इसका राइट आंसर क्या है। क्वेश्चन को मिक्स मत करना और गलत मत करना। तो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का, that is option number first Marsar lake, Marsar lake. Okay, तो आपको पता एक चीज और पता होनी चाहिए, जो हमारा मुगल गार्डन है, यस ठीक है ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which lake of Kashmir is situated at the vicinity of the famous Dachigam national park. तो बताओ कि हमारे जम्मू कश्मीर की कौन सी ऐसी लेक है जो दच्चीगाम नेशनल पार्क है, जो इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है हमारे जम्मू कश्मीर का, वहां पे प्रेजेंट है। ठीक है, तो डल लेक है, वुलर लेक है, मानसर लेक है या नागिन लेक है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का राइट आंसर क्या है? Option number A B C D में से कि कौन सी लेक है जो प्रेजेंट है on the vicinity of the famous Dachigam national park. तो that is option number third Marsar lake. ठीक है, क्या राइट आंसर है इसका? Option number third that is Marsar lake. Okay, next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। ट्वेंटी सिक्स कह रहा है which lake drains into the Lidder river which is a famous tributary of Jhelum. ठीक है, कौन सा लेक है जो अपना वाटर जो है वो कहाँ पे ड्रेन करती है? लिदर रिवर में। जो लिदर रिवर किसकी ट्रिब्यूटरी है? हमारे झेलम की। ठीक है, तो बताओ कृष्णासर लेक, विष्णासर लेक, टारसर लेक या गंगाबल लेक। तो option number A B C D में से राइट आंसर क्या है इस क्वेश्चन का कि कौन सी ऐसी लेक प्रेजेंट है जो अपना वाटर ड्रेन करती है लिदर रिवर में, और लिदर रिवर जो सबसे फेमस ट्रिब्यूटरी है हमारे किसकी? झेलम रिवर की। तो बताओ राइट आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? Option number A B C D में से राइट आंसर क्या है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का? That is option number third Tarsar lake. Okay, next question देखते हैं, according to Nilmat Puran Kashmir was a lake called. तो इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का राइट आंसर क्या है? That is Satisar, Satisar lake. ठीक है, Kashmir was a huge lake known as Satisar.
अगला क्वेश्चन देखते हैं, फ्रॉम वेयर चिनाब ओरिजिनेट। तो पूछा गया है कि जो चिनाब रिवर है हमारे जम्मू कश्मीर का सबसे इंपॉर्टेंट रिवर है, ठीक है, सबसे लंबा बड़ा रिवर भी है, तो ये कहाँ से ओरिजिनेट होता है? रोहतांग पास, बारालाचा पास, नथुला पास या खरदुंगला पास? तो आपको पता है दो ट्रिब्यूटरी से मिलके बनता है, एक आता है चंद्रा और दूसरा बागा। इन दो से कंबाइन करके हमारा जो रिवर बनता है जिसको हम बोलते हैं चिनाब के नाम से जाना जाता है। लेकिन पूछा गया है कि वो कहाँ से ओरिजिनेट होता है और चार पासिस का हमारे पास नाम है, तो इनमें से कौन से पासिस का राइट आंसर है? Option number A B C D में से रोहतांग, बारालाचा, नथुला और खरदुंगला। तो option number A B C D में से राइट आंसर क्या है? फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ में से यस राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड बारालाचा ला पास, ठीक है, बारालाचा ला पास। तो अब मुझे बताओ कि जो हमारा बारालाचा ला पास है ये कहाँ पे प्रेजेंट है, इसकी लोकेशन बताओ कि ये कहाँ पे प्रेजेंट है, ठीक है। कितने बच्चों को इसका राइट आंसर पता है? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 29 कह रहा है which are the following lakes of Jammu Kashmir is formed by tectonic activities. कौन सी हमारी जम्मू कश्मीर की इंपॉर्टेंट लेक है जो टेक्टोनिक एक्टिविटीज की वजह से जो है वो फॉर्म की हुई है? तो डल लेक, नागिन लेक, वुलर लेक या आंचसर लेक। तो कौन सी लेक है हमारे जम्मू कश्मीर की जो टेक्टोनिक एक्टिविटीज की वजह से फॉर्म हुई है? Option number A B C D में से या फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ में से राइट आंसर क्या है क्वेश्चन नंबर 29 का, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और कई बार same as it is question भी पूछा जाता है। मैंने कल की वीडियो में भी एक चीज़ जिक्र किया था कि भाई अभी जो JKSSB, यस, तो मैंने आपको कल भी आपके साथ डिस्कस किया था कि JKSSB का जो अभी करंट पैटर्न फॉलो हो रहा है वो बेसिक क्वेश्चंस के ऊपर फॉलो हो रहा है, और उसी के हिसाब से हम जो अपने क्वेश्चंस को है हमने फ्रेम किया हुआ है कि जितने भी क्वेश्चंस बेसिक क्वेश्चंस रहेंगे हम उनको ही ज़्यादा टारगेट करेंगे। तो बताओ कि टेक्टोनिक एक्टिविटी से कौन सी लेक हमारी फॉर्म हुई है। क्वेश्चन नंबर 29 का राइट आंसर क्या है? That is famous lake of Jammu Kashmir Wular lake, और सबसे फ्रेश वाटर लेक भी हमारी Wular lake. Okay, water lake जो कि कहाँ पे प्रेजेंट है? बांडीपोरा में, बांडीपोरा में। ओके, लोकेशन ही पूछा जाता है कई बार। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, at which point Jhelum river joins Chenab river. तो कौन सी जगह है जहां पे हमारा जो झेलम रिवर है वो चिनाब रिवर को ज्वाइन करता है? मितानकोट, दोमेल, तिरमू या मीरपुर। तो क्वेश्चन नंबर 30 का राइट आंसर क्या है कि आपको पता ही है कि हमारे Indus valley sorry Indus water treaty के हिसाब से जो रिवर्स हैं तीन जो हैं हमारे यहाँ पे नहीं रहते, चिनाब भी जो है लास्ट में जाके हमारे इंडस रिवर में मिल जाता है। तो अब पूछा गया है कि जो झेलम रिवर है वो चिनाब रिवर को कौन सी जगह पे ज्वाइन करता है। तो ऑप्शन आपके सामने है, तो मैंने ऑप्शंस रीड भी कर दिए, तो राइट आंसर क्या है इसका? Option number third that is Trimmu में, ये दोनों रिवर जो हैं वो एक दूसरे को ज्वाइन करते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। थर्टी फर्स्ट कह रहा है Manasbal lake is famous for. तो ये क्वेश्चन मैंने आज से अपनी जितनी भी वीडियोस कवर की हैं सब में इस क्वेश्चन को अपनी साइड से मैंने रिपीट भी किया है, बच्चों को समझाया भी है और इस क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम मैं नहीं लूंगा। That is famous for lotus, ठीक है। कहाँ पे प्रेजेंट है? गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में, डीपेस्ट लेक है सबसे बड़ी। Okay, Manasbal lake, option number second जो है वो lotus right answer. Okay, next question देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू कह रहा है which lake is known as Harmukh Ganga. तो कौन सी लेक को जो है वो हरमुख गंगा के नाम से भी जाना जाता है? Which lake is also known as Harmukh Ganga? Dal lake, Gangabal lake, Manasbal lake या वुलर लेक? तो बताओ क्वेश्चन नंबर थर्टी सेकंड का राइट आंसर क्या है? Option number A B C D में से राइट आंसर क्या है? Which lake is also known as Harmukh Ganga? Very very important question है ये। तो बताओ राइट आंसर क्या है? That is option number second, Gangabal lake, Gangabal lake. Okay, तो अब ये काम आपका है कि आप मुझे बताएंगे कि गंगाबल लेक जो है हमारे कौन से डिस्ट्रिक्ट में प्रेजेंट है, हमारे कश्मीर के कौन से डिस्ट्रिक्ट में जो है हमारी गंगाबल लेक प्रेजेंट है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Kosarnag is situated at which district of Jammu Kashmir. जो कोसरनाग है, ठीक है, वो कौन से डिस्ट्रिक्ट में, हमारे जम्मू कश्मीर के कौन से डिस्ट्रिक्ट में प्रेजेंट है? गांदरबल, बडगाम, कुलगाम या श्रीनगर? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थर्ड का राइट आंसर क्या है? That is Kosarnag is situated at which district of Jammu Kashmir. तो बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का, यस, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का राइट आंसर है that is in the district Kulgam. Option number third जो है वो राइट आंसर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Manawar Tawi river is tributary of which river. ठीक है, जो मनावर तवी है, मना-, मनावर तवी रिवर, रिवर भी एक है, तो वो बता पूछा गया है कि कौन से रिवर की ये सब, अ, ट्रिब्यूटरी है, तवी की है, झेलम की है, चिनाब की है या रावी की है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का राइट आंसर क्या है? Option number A B C D में से राइट आंसर बताओ क्या है। Manawar Tawi river is tributary of which river. तो ये question very very important question है, तो इसका राइट आंसर है that is Chenab river. Okay, yes. तो इस वीडियो की अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे telegram channel को जो है वो ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। डिस्क्रिप्शन में आप हमारे telegram channel को ज्वाइन करो, वहाँ पे आपको हर एक टॉपिक के ऊपर जो है वो पीडीएफ मिल जाएगी। और जो भी बच्चे पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और चैनल को सबके साथ शेयर कर दो। ओके, वीडियो को लाइक भी कर दिया करो यार। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव कह रहा है which of the following river runs through Tulail valley, ठीक है। तुलियल वैली से कौन सी रिवर जो होती है वो आ, मतलब होके गुजरती है? तो नीलम, तवी, ब्रिंगी या पोहरू। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का राइट आंसर क्या है? Option number A B C D में से the river which run through the Tulail valley. तो option number A sorry first second third fourth में से राइट आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? तो उसका नाम है that is option number first Neelam river. Yes, next question देखते हैं। Which of the following tributary of Jhelum river forms the delta. ठीक है, जम्मू झेलम रिवर की कौन सी ऐसी ट्रिब्यूटरी है जो डेल्टा फॉर्म करती है? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भाई हमारी झेलम रिवर की कौन सी ऐसी ट्रिब्यूटरी है जो डेल्टा की फॉर्मेशन करती है? नीलम, सिंध, एक सेकंड रुको, ब्रिंगी या लिदर। तो बताओ राइट आंसर क्या है? नीलम, सिंध, ब्रिंगी या लिदर। मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, नीलम, सिंध, ब्रिंगी या Lidder. First second third fourth. तो बताओ राइट आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? The tributary of Jhelum river which forms delta. Okay, तो राइट आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का, that is option number second Sindh river, Sindh river which forms the delta. Question number thirty seven देखते हैं। थर्टी सेवन क्या रहा है? Marusudar river is a major right bank tributary of which river. तो मरुसुदर रिवर जो है वो कौन सी रिवर uh, की ट्रिब्यूटरी है? राइट uh, मतलब राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है कौन से रिवर की? झेलम की, चिनाब की, तवी की या रावी की? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का राइट आंसर क्या है? That is Marusudar river is a major right bank tributary of which river. तो राइट आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का, that is option number second Chenab river, Chenab river. Okay, next question, the Indus river rises from which lake. तो हमारी जो इंडस रिवर है ये कहाँ से राइज होती है? आंचर लेक से, मानसरोवर लेक से, वुलर लेक से या नागिन लेक से? तो इंडस रिवर के बारे में पूछा गया है कि ये कहाँ से राइज होती है, राइजेस फ्रॉम विच लेक. तो लेक पूछा गया है यहाँ पे, माउंटेन नहीं पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का राइट आंसर क्या है? तो ये आपको पता ही है, मानसरोवर लेक, जिसके नाम पे ही जो आप मानसर लेक का नाम भी इसी के ऊपर रखा गया है। तो मानसरोवर लेक से हमारी कौन सी है? इंडस रिवर जो है वो ओरिजिनेट होती है। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which lake is near Patnitop hill station. जो हमारा फेमस पत्नीटॉप हिल स्टेशन है वहां पे कौन सी लेक प्रेजेंट है? मानसर, सुरिनसर, सनासर या डलसर? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का राइट आंसर क्या है? Option number A B C D में से राइट आंसर बताओ क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का कि कौन सी लेक है जो प्रेजेंट है नियर पत्नीटॉप हिल स्टेशन। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का राइट आंसर क्या है? That is option number third, Sanasar lake. Okay, yes.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which river is known as Vitasta in Sanskrit. तो इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, आपको पता ही है वितिस्ता किसको बोलते हैं, झेलम रिवर को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Chenab river enters into the Jammu and Kashmir at which district of Jammu Kashmir. तो चिनाब रिवर जो है हमारे जम्मू कश्मीर में जो एंटर करती है, कौन से डिस्ट्रिक्ट से एंटर करती है? किश्तवाड़ से, डोडा से, रामबन से या बांडीपुरा से? तो बताओ क्वेश्चन नंबर 41 का राइट आंसर क्या है, option number A B C D में से। तो आप सभी को पता है जो चिनाब रिवर है वो जो हमारे जम्मू कश्मीर में एंटर करती है वो कहाँ से करती है? किश्तवाड़ से। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, name the river which originates from Kailash Kund glacier of Doda district. तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सा ऐसा रिवर है जो कैलाश कुंड ग्लेशियर ऑफ डोडा डिस्ट्रिक्ट से जो है वो ओरिजिनेट होता है। तो बताइए, बताओ राइट आंसर क्या है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेकंड का। तो आपको पता ही है जो कैलाश कुंड ग्लेशियर से ओरिजिनेट होने वाला है वो झेलम भी नहीं है, चिनाब भी नहीं है, रावी भी नहीं है, दैट इज तवी रिवर। ठीक है, very very important question. Next question, question number 43, Chenani hydroelectric project is constructed on which river. जो चेनानी हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है वो कौन से रिवर के ऊपर जो है वो कंस्ट्रक्टेड है? तो तवी के ऊपर है, रवि, रावी के ऊपर है, उज के ऊपर है या सेवा के ऊपर है? तो बताओ चेनानी हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है वो कौन से रिवर के ऊपर कंस्ट्रक्ट किया हुआ है, बना हुआ है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? That is option number first, Tawi river, Tawi river. Okay, तो आज के लिए यहाँ पे ही एंट्री जो है वो ख़त्म कर देते हैं। तो कोई भी क्वेरी रहेगी तो मुझे पूछ लेना, उसको हम क्लैरिफाई कर देंगे। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो। ओके, जय हिंद।